हे एवरीवन, स्वागत है आपका स्टॉक एनालिसिस की एक और नई वीडियो में। अगर आप इस चैनल में पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। स्टॉक एनालिसिस की डेली वीडियोस मैं आपके लिए लाता रहता हूं। चलिए वीडियो शुरू करते हैं। पहला स्टॉक है हमारे पास भारती एयरटेल। भारती एयरटेल का हमने यहाँ पे डेली टाइम फ्रेम लगा रखा है। जैसा कि आप देख सकते हैं ये एक गैप डाउन खुला और यहाँ पे इसने एक अच्छा डब्ल्यू पैटर्न फॉर्म कर रखा है। फिफ्टीन मिनट टाइम फ्रेम पे इसका एक रेजिस्टेंस एरिया है सेवन सेवेंटी पॉइंट फिफ्टी का। कल अगर ये फ्लैट खुलता है और यहाँ पे एक अच्छी बुलिश कैंडल सेटल करता है और अपने रेजिस्टेंस एरिया को ब्रेक करता है तो हम यहाँ पे एक बाई की ट्रेड इनिशिएट कर सकते हैं for a target of 790 with the SL of three point. In case अगर इसने अपने प्रीवियस स्विंग को 767.55 के एरिया को नीचे की साइड ब्रेक कर दिया तो हम इसमें कोई भी ट्रेड इनिशिएट नहीं करेंगे। या कल ये गैप डाउन खुल गया तो भी हम इसमें कोई भी ट्रेड इनिशिएट नहीं करेंगे। ये फ्लैट खुलता है और अपने रेजिस्टेंस एरिया को एक अच्छी बुलिश कैंडल से ब्रेक करता है तो ही हम इसमें एक बाइंग की ट्रेड इनिशिएट करेंगे। दूसरा स्टॉक है हमारे पास डीएलएफ। ये कल भी हमने आपको दिया था, आज ये बहुत ही अच्छा परफॉर्म करा है। फिफ्टीन मिनट टाइम फ्रेम पे इसका एक सपोर्ट एरिया है 363.50 का। कल हमने आपको ये दिया था 367.50 के नीचे फॉर अ टारगेट ऑफ 363.50। आज इसने बिल्कुल बाकायदा वो टारगेट हिट किया है। अगर आपने कल की वीडियो मिस कर दी तो हम आई बटन में उसकी लिंक दे देंगे, आप वो वीडियो वहाँ से देख सकते हैं। कल इसको हम कंटिन्यूएशन में ट्रेड करेंगे। इसके सपोर्ट एरिया पे इसने अपने सपोर्ट एरिया को ब्रेक किया और अपने सपोर्ट एरिया पे एक अच्छी बेरिश कैंडल सेटल की, तो हम यहाँ पे एक सेल की ट्रेड इनिशिएट करेंगे for a target of 356.30 with the SL of one to two point. In case अगर ये ऊपर चला जाता है अपने स्विंग को ब्रेक करके तो हम इसमें कोई भी ट्रेड इनिशिएट नहीं करेंगे। इसको कल फ्लैट खुलना चाहिए और अपने सपोर्ट एरिया को ब्रेक करना चाहिए, तो ही हम इसमें एक सेल की ट्रेड इनिशिएट करेंगे। तीसरा stock H D F C life. आज ये काफ़ी वॉलेटाइल था क्योंकि आज ये गैप अप खुला था। कल भी हमने इसको आपको ट्रेड के लिए दिया था। कल ये कंटिन्यूएशन में जा सकता है अगर इसने अपने लोस को ब्रेक किया, जो कि इसका सपोर्ट एरिया है 589 से लेकर 588 का, इसको ब्रेक किया, यहाँ पे एक अच्छी बेरिश कैंडल सेटल की और अपने सपोर्ट एरिया को ब्रेक किया, तो हम यहाँ पे एक सेल की ट्रेड इनिशिएट कर सकते हैं। पहला टारगेट रहेगा हमारा 585.20 का, दूसरा टारगेट रहेगा हमारा 570 का with the SL of two to three point. In case अगर इसने अपने सपोर्ट एरिया को ब्रेक नहीं किया और यहाँ से ऊपर चला गया तो हम इसे छोड़ देंगे, फिर हम इसमें कोई भी ट्रेड इनिशिएट नहीं करेंगे। वीडियो अच्छी लगी तो लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर करिएगा। Thank you.